एसटीसी राउटर का पासवर्ड चेंज करना हो तो कैसे चेंज कर सकते हैं और इसका कनेक्शन का जो कट करवाना हो तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो सब कुछ इस वीडियो में आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हाय मेरे दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि मैंने एक वीडियो डाला हुआ था कि मैं सऊदी अरब में अपना जो है कि वाईफाई इंटरनेट का कनेक्शन कैसे लिया है, तो उसकी वीडियो मैंने डाला हुआ था। तो काफ़ी भाइयों का कमेंट आया, भाई इस पर एक वीडियो और बनाइए कि अगर जो जैसे ये हमारा वाईफाई है, कनेक्शन है, अगर जो इसका हमें पासवर्ड चेंज करना है तो कैसे हम पासवर्ड चेंज कर सकते हैं, और अगर जो ये राउटर हमें डिस्कनेक्ट करवाना है यानी हमेशा हमेशा के लिए कट करवाना है, जैसे कोई एग्जिट जा रहा है कुछ है, तो कैसे इसको कट करवा सकते हैं, तो पूरी इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक एक चीज बताने वाला हूं, ठीक है दोस्तों। जैसे कि जब ये कनेक्शन हम लेते हैं ना, जब ये राउटर का कनेक्शन हम लेते हैं तो ये जो राउटर हमें मिलता है ना, तो इसकी एक शर्त होती है कि 18 महीने से पहले अगर जो हम इसका कनेक्शन कट करवाते हैं तो इसकी 1500 रियाल जो है कि कॉस्ट है। 1500 रियाल फिर हमें जो है इसका भरना पड़ेगा। कनेक्शन कट करवाने के वक्त ये राउटर की जरूरत नहीं है कि आप राउटर ऑफिस में लेकर के जाएं, कहीं कोई जरूरत नहीं है। बस आपको एसटीसी ऑफिस में जाना है, उसको बोलना है कि भाई ये हमारा जो है कि इकामा है, हमने कनेक्शन लिया हुआ था, तो उसको हमें जो है कि डिस्कनेक्ट करवाना है। तो फिर वो वहां पर चेक करेंगे तो जो भी बिल आपकी होगी, बिल आपको जमा करनी पड़ेगी। बिल जमा करने के बाद फिर ये जो राउटर की कीमत है, जैसे 1500 रियाल इसकी कीमत है, तो अगर जो आपने 18 महीना यूज किया है, 18 महीने के बाद कटवा रहे हैं, तो फिर तो ये राउटर फ्री हो गया, इसका कोई चार्ज आपको देना नहीं पड़ेगा। अगर जो 18 महीने से पहले आप कट करवा रहे हैं, चाहे आपका 4 महीना बचा हो या 5 महीने बचा हो, तो जो 1500 रियाल चार्ज होता है तो वो 18 में कैलकुलेट करेंगे, फिर देखेंगे कि ये राउटर की कीमत एक महीने की कितनी बनती है। मान लीजिए 80 रियाल बनी या 90 रियाल इसकी कीमत बनी, तो 18 महीने में होने में 5 महीना आपका बचा हुआ है, तो 90 रियाल के हिसाब से ये 5 महीने का आपको चार्ज किया जाएगा, ठीक है। तो एक तो ये हो गई ये चीज, और बहुत ही आसानी से कट जाता है, बस आपको इसका जो है कि पे करना पड़ेगा। 18 महीने यूज कर लिए हैं तो फिर ये फ्री है, ये आप कहीं भी अपने देश, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, कहीं भी इसको लेके जा सकते हैं, कोई रोक टोक नहीं है, क्योंकि ये आपकी अमानत है, आपने इसका पैसा पे किया हुआ है। अब रही बात पासवर्ड चेंज करने की कि इसका पासवर्ड हम कैसे चेंज करते हैं, तो चलिए मैं आप लोगों को इसका पूरा पासवर्ड आप लोगों को चेंज करके दिखाता हूं कि इसका पासवर्ड चेंज कैसे करते हैं। आप अपनी मोबाइल से भी पासवर्ड इसका चेंज कर सकते हैं। और ये राउटर जो है ना, इसकी लॉगिंग जो आईडी होती है, यानी ये राउटर का भी आप पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। उसके बाद जो wifi password होता है, जो हम मोबाइल में कनेक्ट करते हैं, उसका भी पासवर्ड हम चेंज कर सकते हैं। तो चलिए पूरी एक एक चीज आप लोगों को दिखाते हैं। तो इसका पासवर्ड चेंज करने के लिए हमें जाना पड़ेगा गूगल क्रोम ब्राउजर में। तो ये सामने आप देख रहे हैं, तो इसको करते हैं हम ऑन। ऑन करने के बाद फिर ये ऊपर देखिए ऑप्शन दिया हुआ है सर्च में, तो सर्च में हम जाकर के क्या लिखेंगे, यहाँ पर देखिए लॉगिंग आईडी दिया होता है। ये जो राउटर है ना आपका, इसके पीछे लॉगिंग आईडी दिया होता है। यहाँ पर लिखा होगा देखिए एक सौ बानवे डॉट एक सौ अड़सठ डॉट जीरो ये लिखा होगा, फिर नीचे पासवर्ड लिखा हुआ होता है। तो फटाफट हम इसको करते हैं यहाँ पर इंटर, और जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है एक सौ बानवे, एक सौ बानवे डॉट एक सौ अड़सठ, फिर डॉट, फिर जीरो, फिर डॉट, फिर वन। इसको लिखने के बाद फिर हम सीधे कर देंगे इंटर। इंटर करेंगे तो फिर ये देखिए सामने हमारा जो है कि पूरा खुल चुका है, ZTE app करके खुला हुआ है। फिर यहाँ पर सीधे दे, दे, जो है दिखा रहा है इंग्लिश और अरबी भी यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। देखिए यहाँ से अरबी है और यहाँ से इंग्लिश है। तो यहाँ पर देखिए लॉगिन लिखा हुआ है और ऊपर पासवर्ड लिखा है। तो पासवर्ड की जगह हम पासवर्ड पे क्या डालेंगे, इसके नीचे एकदम लास्ट में देखिए यहाँ पर नीचे पासवर्ड होता है, ठीक है। तो ये पासवर्ड हम डालेंगे यहाँ पर, जो है फटाफट हम पासवर्ड डाल लेते हैं। और जैसे ही बड़े छोटे अक्षर में लिखा हुआ है वैसे ही आपको पासवर्ड डालना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर हम डाल देते हैं, हमारा पासवर्ड है एन वाई पी, उसके बाद फिर क्यू, फिर ए, फिर एट, फिर क्यू, उसके बाद जे। अब यहाँ पर देखिए हमने पासवर्ड अपना इंटर कर दिया। अब इसको कर देते हैं हम सीधे लॉगिंग। अब लॉगिंग करेंगे तो यहाँ पर देखिए पूरा ऑप्शन खुल करके आ चुका है ZTE का। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कनेक्शन सेटिंग लिखा हुआ है। अब कनेक्शन सेटिंग है, जो भी आप सेटिंग करना चाहें मैनुअली या ऑटोमेटिक, जैसे नेटवर्क जो कैच करता है, कैप्चर करता है, तो यहाँ पर नेटवर्क सेटिंग होता है। मैनुअल कर देंगे तो ऑटोमेटिक जो है कि फिर मैनुअल में आपको सर्च करके जो है कि कनेक्ट करना पड़ता है, या फिर ऑटोमेटिक कर देंगे तो जैसे ही उसको नेटवर्क फोर जी फाइव जी मिलेगा तो ऑटोमेटिक जो है सेलेक्ट कर लेगा। फिर यहाँ पर देखिए नेट की स्पीड दिखा रहा है कि कितनी एम पी एस में आपका जो है कि नेट चल रहा है, तो ये सब चीजें यहाँ पर दिखा रहा है। फिर यहाँ पर देखिए वाईफाई सेटिंग दिखा रहा है, एस एम एस दिखा रहा है, अदर सेटिंग। अदर सेटिंग क्या होती है मेरे दोस्तों, ये भी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। अदर सेटिंग में देखिए पासवर्ड दिखा रहा है, तो अदर सेटिंग पासवर्ड में हम क्लिक करेंगे, जाएंगे तो यहाँ पर देखिए लॉगिंग पासवर्ड दिखा रहा है। तो अब लॉगिंग पासवर्ड में यहाँ पर पुराना पासवर्ड, फिर नया पासवर्ड, फिर कंफर्म न्यू पासवर्ड। तो यहाँ पर जो ये जो राउटर का जो पासवर्ड होता है ना, लॉगिंग पासवर्ड, यानी बिना ये पासवर्ड डाले हुए ये राउटर जो है कि आप नहीं खोल सकते हैं। तो इसका पासवर्ड ये जो नीचे वाला जो अभी मैंने इंटर किया हुआ था, तो यहाँ पर ये पासवर्ड चेंज होता है, ठीक है। तो बहरहाल हमको जो है ये पासवर्ड चेंज नहीं करना है, हमको चेंज करना है वाईफाई का। तो हम सीधे चलते हैं वाईफाई सेटिंग पे। यहाँ पर देखिए काफी सारे ऑप्शन आपको दिख रहे होंगे, मेन एस एस I D, तो मेन हमको जाना है इसी पे, मेन एस एस I D पे। यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है नेटवर्क नाम। नेटवर्क नाम क्या होता है कि जैसे आप जो मोबाइल में वाईफाई सर्च करते हैं तो जो नाम लिख करके आता है वो नाम होता है। तो यहाँ पर आप अपने मनपसंद का अपना नाम डाल सकते हैं। अभी देखिए जैसे कि मेरा देखिए यहाँ पर नाम है, अब इसको मैं कट करके यहाँ पर कुछ भी लिख सकता हूँ, अपना नाम यहाँ पर कोई भी नाम यहाँ पर दे सकता हूँ, ठीक है। तो ये नाम ही हो गया। उसके बाद फिर यहाँ पर देखिए दिया हुआ है कि सिक्योरिटी मोड, सिक्योरिटी मोड इसको हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है।
इसकी ये भी सेटिंग की जाती है, इसका भी बहुत फायदा है। अगर जो आप लोग कमेंट करेंगे तो इसकी मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा। तो फिलहाल हम पासवर्ड पे बात करते हैं। फिर यहाँ पर देखिए पासवर्ड दिखा हुआ है और साइड में देखिए ये आंख बना हुआ दिखा हुआ है। इस पे आप क्लिक करेंगे तो आपका पासवर्ड सामने स्क्रीन पे कुछ इस तरीके से दिखेगा। उसके बाद ये हो गया आपका पासवर्ड। अब यहाँ से आप पासवर्ड भी बहुत ही आसानी से कट करके जो है कि चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर जैसे पूरा वाईफाई में जो है कंपनी का पासवर्ड दिया होता है तो उसको यहाँ पर कट करके आप अपने मन मुताबिक चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर आप अपना नाम भी लिख सकते हैं और अगर जो गिनती में वन टू थ्री फोर इस टाइप का अगर जो कनेक्ट करना चाहें तो ये भी कर सकते हैं, यहाँ पर लिख सकते हैं। तो बहरहाल मेरा जो पासवर्ड है वही मैं पासवर्ड रखूंगा। उसके बाद फिर नीचे आएंगे, जैसे ही नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए अप्लाई का ऑप्शन दिया हुआ है। तो आप यहाँ पे अपना नाम और अपना पासवर्ड चेंज करने के बाद फिर यहाँ पर अप्लाई पे क्लिक कर देंगे तो फिर जो है कि आपका पासवर्ड हो जाएगा चेंज। तो ये बहुत ही आसान तरीके से पासवर्ड इसका हो जाता है चेंज, ठीक है। तो ये तो हो गई पासवर्ड की बात। अब कितने भाई बोलते हैं कि भाई ये जैसे हमारा ये राउटर है, हमको लगवाए हुए चार महीना हुआ या पाँच महीना हुआ, इसको हमें कट करवाना है या हम एग्जिट जा रहे हैं या किसी भी वजह से अगर जो हम इसको कट करवाना चाहते हैं तो इसका क्या सिस्टम है। तो मेरे दोस्तों इसका सिस्टम ये है, एसटीसी का जो मतलब मकतब होता है तो वहां पर आपको जाना है और आप अपना इकामा देंगे, दिखा उसको देने के बाद बोलेंगे कि जो मेरा वाईफाई का कनेक्शन है मुझे उसको कट करवाना है, ठीक है। तो फिर वो नेट पे चेक करेंगे, चेक करने के बाद जो भी आपकी बिल होगी तो बिल आपको पे करनी पड़ेगी। बिल पे करने के बाद फिर आप काउंटर पे आइए, उनको बोलिए कि हमने बिल पे कर दिया, तो फिर वो कंप्यूटर में चेक करेंगे, देखेंगे कि हाँ पूरी बिल पे है, तो फिर वहां से वो लाइन जो है डिस्कनेक्ट कर देंगे। लेकिन डिस्कनेक्ट करने से पहले आपको जो है कि चेक करेंगे कि ये राउटर आपको लगवाए कितना दिन हो गया है, अट्ठारह महीना हो गया है या उससे कम हुआ है। क्यों अट्ठारह महीना क्यों आखिर वो चेक करते हैं कि अट्ठारह महीने से पहले अगर जो आप कट करवाएंगे तो जो इसका चार्ज होता है वो आपको भरना ही पड़ेगा। तो ठीक है, तो अट्ठारह महीने से पहले अगर जो कटवाएंगे तो इसका चार्ज आपको भरना पड़ेगा। तो इसके लिए वो चेक करते हैं, अगर जो आप एक साल हो गया या छः महीना हो गया तो फिर जो है कि जो भी इसकी कॉस्ट होगी वो जो है कि आपको भरनी पड़ेगी। तो फिर ये कनेक्शन जो है कि बहुत ही आसानी से कट जाता है, कोई इसका झमेला कोई टेंशन नहीं है। आप अपने एसटीसी सिरके में जाइए, वहाँ पे कंप्लेन करिए। कंप्लेन का मतलब कोई वैसी कंप्लेन नहीं होता है, वहाँ पर बोलना होता है कि मुझे वाईफाई का अपना कनेक्शन कट करवाना है। तो कुछ ये तरीका है मेरे दोस्तों। वीडियो अगर जो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। चलिए फिर किसी और वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। अगर किसी भाई का कोई और सवाल है, कोई नहीं समझ पाया, फिर से पूछना चाहते हैं तो बेफिक्र होकर के पूछ सकते हैं।